हेलो गुड मॉनिंग आज मैं बनाने जा रही हूं अनर्से जो कि चावल के आटे और पूरे की साहता से यह सब सामुदी के साहता से बनाए जाते हैं इसके लिए सबसे पहले मैं आपको सामुदी बताती हूँ इसके लिए दो बाउल चावल के आटे की एक बाउल बूरा यह पिसा हुआ बूरा चीन जो भी होता है और इसके लिए इलाइची बिच्छा दो साथ एक चमश्च सपेद देल नारियल कसा हुआ दूद्ध और यह ब मैं इनको बाद में तलूँगी तो आये मेहन आपको इसका आटा बनाना बताती हूँ कि इसका आटा हम कैसे बनाते हूँ यह दो बाउल मैंने चावल काटा इसमें डालते हैं और इसमें इल बूरे की तो यह बजाला आराम से मिल जाता है बूरा है तो इसमें बूरा ही डाल पाउडर को बनाने के लिए हमें चीनी नहीं डाले जाती है और इसमें मैंने डाला यह किलाइची पाउडर पूरा सब तिल आदा और इसमें नाचे लिए अब इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँ इसमें इसाराटे को बनाने के लिए जादा पानी दूद यह सब की ज़रों की बढ़ती है इसको ऐसे मैस करते जाएंगी तो हमारे चीनी और चावल का जो आटा है ना हमारे यह खुदी ऐसा होता जाता है दीरे दीरे थोड़ा थोड़ा चमच की साहता से इसमें दूद डालेंगी जरा जरासन अगर हम ऐसे डालेंगे तो हम जाड़ा भी बढ़ सकता है इसकी आटा दीरे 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 गूल करें इस टाइब से आटा बन जाए इसको मैं ऐसे हाँ से कसके काकी देर तक आज करीवन दस मिनाट तक इसको ऐसे गूलना अगर जाए दो चमस दूद डाला इससे जादा में दूद ने डाला आप हमेगे साइब भी आटा इसका गूल है कि यह लगेगा सूखा-सूखा सा लेकिन बार में यह एक चमस से ही इसमें बढ़ा चीली ही सक्कर होती है इसमें इसकी पर जैसे यह उससे चामल और जीनिक प आटे बाल पाना के आप इस आटे के पयड कर बताऊं नी ना कैसे अिसके आटे में अगे गंटे के जोड़ कर दिरू यह को अगे की जाए और गंटे हो इसमें रजिखने को अभे बीदर है यह आनी छोड़ दिया ना काफी सा रहा हुआ हम थोड़ी सी तोई पीजिए इसको कम से कम दो मिनट इसको कसके है ना इसको ऐसे अतेली की साइथा से चोर लगा के ऐसे करों कि फूरा दो मिनट लगाता अब दो मिनट करने के बाद याद आए इस टाइप का आटा रहा हुआ है इसको मैंने आवा मनर्सी वनाना शुरू करते हैं मैंने देशी की कड़ाई में गरम कर रखा है जला रखी है यह होने वाला है बस जब तक हम अनार्शे यह से इतनी छोटी लोई बनाते हैं इसको गोल-गोल और इसको ऐसे दावानी ने बस आरहा हम से इसनी छोड़ देते हैं इसको हमें कचली से जादा टच नहीं करना इसको फिर यह के छोड़ देना है यह अपने आप सिखेगा इसको थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर खी डालते जाते हैं जो इससे यह ऊपर भी सिख जाएं तो यह एक साइड से ही सिखता है यह पल्टा नहीं जाता अब यह लाइट प्राउन हो चुका है यह सिख चुका है अब यह से आरापन से निकाल देएं फिर दूसरा डालते हैं उसको यह ऐसे इसी तरीके से शिखते हैं हम इसको टच नहीं करेंगे विल्कुल अगर टच कर दिया तो यह फट दाएगा अराम से सिखने बेते हैं इस तक हम दूसरा तयार करते हैं यह टनर से हमारे तयार हुचके है यह लाइट ग्राउन कलर एसका अर्से थोड़ा टार थोड़ा लाइट यह बहुत अर्से पने हैं चलिए आप हम इसमें करेंगे अब मैं इसमें आपको एक सबसे मैं कूल बात बता हूं तो इसमें सबसे पहले इसमें चीनी की जो मात्रा है ना जो मैंने बता ही है अजिए एक हिस्सा बूले का और दो हिस्से चावल के आटे की और आटे को बहुत अच्छे से इसको मलना है जब तक आटे अच्छा नहीं बनेगा ना तब तक आपका यह अनर्स अच्छा नहीं बनेगा विखिट जाएगा उसमें शेकने में तो यह हमेशा आप धियां भाइब दूब में आटे नहीं बनेगा विखिए।